दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएँगे कि आप अपनी फायर बोल्ट जो वॉच है, स्मार्ट वॉच, उसमें अपना फोटो कैसे लगा सकते हैं यहाँ पर वॉलपेपर में। ओके, तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे कोई इस टाइप से वॉच फेस लगा है वॉलपेपर, यहाँ पे अपना कैसे लगाएँगे। इसके लिए आपको क्या करना है, अपना फोन ले लेना है। ओके, और फोन में आपको एक ऐप डाउनलोड कर लेना है द फिट नाम का। ये ऐप आप देख सकते हैं, इसको आप गूगल प्ले स्टोर में जाकर के डाउनलोड कर लीजिए और इसको डाउनलोड करने के बाद आप सिंपली ओपन कर लीजिएगा। इसको ओपन करते ही आपको इस टाइप से दिखाएगा प्रोफाइल क्रिएट करने का, ठीक है। तो फिर आपको क्या करना है, यहाँ पे जो है डिटेल्स अपनी फिल कर देनी है और उसके बाद अपना टिक पे क्लिक कर लेना है। अब जैसे ही आप टिक पे क्लिक करेंगे तो कुछ परमिशंस आपसे पूछेगा, आपको यहाँ पर सिंपली अलाउ कर देनी है। अलाउ करने के बाद आपको क्या करना है, इस टाइप का इंटरफेस आपको दिखा देगा। आपको क्लिक करना है, ये वॉच वाला जो फेस आपको दिखा रहा है वॉच टाइप का आइकन, आप इस पर क्लिक करिएगा और इस पर क्लिक करते ही आपको यहाँ पे ऊपर दिखाएगा ऐड अ डिवाइस करके ऑप्शन, आप इस पर क्लिक कर लीजिएगा। इस पे क्लिक करते ही जो है आपसे लोकेशन का एक्सेस मांगेगा, तो आप यहाँ पे वाइल यूजिंग द ऐप पे क्लिक कर दीजिएगा। ओके, यहाँ पे अलाउ कर दीजिएगा। और अगर आपके में ब्लूटूथ नहीं ऑन है तो वो ब्लूटूथ ऑन करने को कहेगा, तो आप टर्न ऑन पे क्लिक कर दीजिएगा, ऑन हो जाएगा, या फिर आप पहले ही ब्लूटूथ ऑन कर सकते हैं। ओके, और जैसे ही आपको यहाँ पे ये वॉच का नाम इस टाइप से दिखाए, आप इस पे क्लिक कर दीजिएगा। अब जैसे ही इस पे क्लिक करेंगे तो ये यहाँ पे कनेक्टिंग आपको दिखाएगा और ये कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे। और कनेक्ट होने के बाद आपको क्या करना है, वॉच फेसेस यहाँ पर दिखाएगा, आपको एक ऑप्शन ये वाला दिखाएगा जिसमें एडिट लिखा है, ठीक है, आप इस पे क्लिक कर लीजिएगा। इस पे क्लिक करने के बाद आप सबसे साइड में स्क्रॉल करिएगा तो यहाँ पे ऑप्शन आपको एक दिखाएगा चूज फ्रॉम एल्बम का, आप इस पे क्लिक करिएगा। और इस पे क्लिक करने के बाद आपको ऑप्शन सेलेक्ट करने को कहेगा एल्बम्स या फिर फोटोज, आप इनमें से किसी भी एक ऑप्शन पे क्लिक करके उस फोटो को सेलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल हमने यहाँ पे किसी एक फोटो पे क्लिक कर लिया। फोटो पे क्लिक करने के बाद अगर आपको जूम वगैरह करना है, एडजस्ट करना है इधर उधर, तो वो आप कर दीजिएगा। और उसके बाद आप ऊपर टिक के निशान पे क्लिक कर दीजिएगा। टिक पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको इस टाइप से दिखाएगा, वॉच में इस टाइप से दिखेगा। आपको यहाँ पर जो है सेव पर क्लिक कर देना है। ओके, सेव पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे स्विचिंग बैकग्राउंड आपको दिखाएगा और इधर भी डाउनलोडिंग टाइप से आपको दिखाने लगेगा, जैसे यहाँ पे आप ये देख सकते हैं। ओके, वन परसेंट, टू परसेंट। अब जैसे ये हंड्रेड परसेंट यहाँ पे हो जाएगा तो जो भी फोटो आपने सेलेक्ट की होगी वो यहाँ पे आपके वॉलपेपर पे लग जाएगी। और जैसे यहाँ पे हंड्रेड परसेंट वो हो जाएगा, आपका वॉलपेपर यहाँ पर लग जाएगा, जो भी फोटो आपने अपने फोन में सेलेक्ट की होगी। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए।